नमस्कार, स्वागत है आपका Dream Talents की एक और विडियो में हिमाचल प्रदेश के Sports Facts पर World's Highest Ground, यानि कि दुनिया के सबसे उंचे grounds, तीन grounds ऐसे हैं जो कि हिमाचल प्रदेश में हैं पहला है यमाचल प्रदेश के Shimla District मिस्थित शिलारू होकी स्टेडियम यहाँ पर देश भर के होकी खिलाडी प्रक्टिस करने आते हैं और दूसरा है यमाचल प्रदेश के धरमशाला मिस्थित क्रिकेट स्टेडियम इसके बारे में तो हम सब जानते ही हैं इसकी खुबसूर तीस उंदरता के बारे में भी हम सब ने सुना है या देखा है और तीसरा है चैल का क्रिकेट ग्राउंड इसकी स्तापना अठारा सो एक्यानवे में हुई थी और ये अठाथ हजार अठारा फीट अबव सी लेवल है यानि कि समुद्री तख से आठ हजार अठारा फीट उंचा हिमाचल प्रदेश ने देश को बहुत ही अच्छे खिलाडी दिये हैं इनके बारे में कुछ हम जान लेते हैं कुछ खिलाड़ों के बारे में जान लेते हैं पहले हैं विकास ठाको यह इत हमीरपूर से बिलोंग करते हैं दूसरे हैं शिवा केशवन सिक्स टाइम ओलंपियन है यह भारत के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने यूग यूगे गेम होती है विंटर इलंपिक्स में वहां कॉंपीट किया है तीसरी है सुष्मा वर्मा इंडियन वुमिन क्रिकेट टीम की यह विकेट कीपर हैं बहुत ही मशूर हैं बहुत ही अच्छा कर रही है अपनी लाइस में डिशी दावन जो की बॉलर है इंडियन क्रिकेट टीम के हम सब चानते ही हैं इनके बारे में इस स्लाइड पे आप दो होकी प्लेयर्स की फोटोग्राफ देख रहे हैं चरणजी सिंग यह 1964 में इंडियन होकी टीम के क्याप्टन थे इंडियन होकी टीम में 1964 में समर ओलम्पिक गेम्स में जीत हासिल की थी और दीपक ठाकुर जी यह 2005 में इन्हें अर्जुन अवार्ड मिला था प्रेजिट अब्दुलकलाम अजाद क्या हतु शिलारो स्टेडियम बहुत लोगों ने इस बारे में नहीं इसके बारे में नहीं सुना होगा पर यह वर्ल्ड का हाइस्ट होकी स्टेडियम है हिमाचल प्रदेश का बीर बिलिंग यहां पे पाराग्लाइडिंग साइट है बहुत ही सुन्दर बहुत ही मशूर पाराग्लाइडिंग साइट है यह यहां पे पाराग्लाइडिंग का वर्ल्ड कप हुआ था पहला 2015 में और इस साल का यानिकी 2023 का वर्ल्ड कप यहीं हुआ थ हिमाचल प्रदेश के ये खूब सूरत धर्मशाला क्रिकेट सिटेडियम के बारे में तो हम सब जानते हैं हम सब ने टीवी में इसे देखा है और एक बार यहां जाने की इच्छा जरूर हुई होगी सबकी हिमाचल प्रदेश में क्रिकेट की जो हिस्ट्री है वो 1980 की है यहां की क्रिकेट टीम 1985 से रंजी ट्रॉफी खेल रही है और इन्हें अपनी पहली जीत 1990 और 1991 की रंजी ट्रॉफी ने मिली हिमाचल प्रदेश क्रिकेट असेशिएशन धरमशाला में है यहां पे कई इंटरनाशनल माचिस हो चुके हैं और इस बार यहां की 2023 के वर्ल्ड कप क्रि एसे यानि की हिमाचल प्रदेश फुटबॉल असेशिएशन ने मोहन बगान यह एक एशिया का ओल्डेस्ट अथलेटिक क्लब है फुटबॉल का इनसे इन्होंने टाइप किया है ताकि उन्हें टेक्निकल इन्पोर्ट और अधर सपोर्ट दूसरी सपोर्ट फुटबॉल क को लेकर हिमाचल प्रदेश फुटबॉल असेशिएशन को मिल सके एशिया की सिर्फ और सिर्फ एक नाच्रल आइस के टिंग रिंग शिम्ला में है यहां पर 2009 से इंटरनाशनल आइस होकी प्योर्णिमेंस हो रहे हैं हिमाचल प्रदेश अपने गोल्फ कोर्स के लिए बहु गोल्फ कोर्स है चंबा डिस्ट्रिक्ट में खजियार में यह बहुत ही बहुत ही सुन्दर एरियास है तीनों गोल्फ कोर्स के प्रिटिशर के जमाने से चले आ रहे हैं है गोल्फ कोर्स चो नालदेरा का है वो लौड करजन दवारा बनवाया गया था 1903 में हिमाचल यानि कि जैववविध्यता के लिए चंबा और दलाउजी के बीच में बसा हुआ खजियार इसे मिनी स्विज्जिलान भी कहा जाता है और यहां पे एक गोल्फ कोर्स भी है बहुत ही अच्छा टूरिस्ट अट्राक्शन है बहुत ही अच्छे से मिंटेंड है और एक पर्फे अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताएं धन्यवाद